नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी भी कर रहे होंगे। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GK Study पर। बिना देर किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से होगा, सिरादे हिंद किस नगर को कहा जाता है? आंसर जौनपुर को। क्वेश्चन नंबर दो, आगरा की स्थापना किसने की थी? Answer Sikandar Lodi. Question number तीन, कन्नौज का त्रिकोणीय संघर्ष में शामिल कौन नहीं था? आंसर चंदेल। क्वेश्चन नंबर चार, महमूद गजनवी ने कन्नौज पर आक्रमण कब किया था? आंसर सन 1018 व 1019 में। क्वेश्चन नंबर पांच, मोहम्मद गोरी ने चंदावर के युद्ध में गढ़वाल वंश के किस शासक को पराजित किया था? आंसर जयचंद्रा। क्वेश्चन नंबर छह, इल्तुतमिश सुल्तान बनने से पूर्व कहाँ का एक तार था? आंसर बदायूं। क्वेश्चन नंबर सात, जौनपुर का निर्माण किसकी स्मृति में फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था? Answer Mohammad bin Tughlaq. Question number आठ, मलिक सलवार ख्वाजा जहां ने कब जौनपुर में सरकी समाज की स्थापना की थी? आंसर तेरह सौ चौरानवे में। क्वेश्चन नंबर नौ, मुगल वंश के संस्थापक बाबर ने महमूद लोदी शाह को किस नदी के तट पर हराया था? आंसर घाघरा। क्वेश्चन नंबर दस, कोल अंजीर के प्रसिद्ध कितने किले पर अधिकार करने का प्रयास किस शासक की मृत्यु हो गई थी? आंसर शेर शाह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस शासक ने मुगल साम्राज्य की आरंभिक राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित कर दी थी? आंसर शाहजहां ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, फतेहपुर सीकरी नामक शहर की स्थापना किसने की थी? आंसर अकबर ने। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अकबर ने नवरत्नों में से डोटरमेल उत्तर प्रदेश के किस स्थान में से थे? आंसर सीतापुर। क्वेश्चन नंबर चौदह है, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा किस शासक द्वारा बनवाया गया था? आंसर अकबर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अवध के किस नवाब ने नागरिक साहब को सलाह दी थी कि वह बादशाह मोहम्मद शहादत अंजाम को बंदी बना लेगा था? आंसर शहादत खान। क्वेश्चन नंबर सोलह है, बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों के खिलाफ किस अवध नवाब ने मीर कासिम और मुगल साम्राज्य का लाभ दिया था? आंसर सवाजत चोला। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किस अवध नवाब ने अवध की राजधानी फैजाबाद से स्थानांतरण कर लखनऊ स्थापित की थी? आंसर आंसू भदौरा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, किस अवध नवाब ने शासनकाल में अवध को कुशासन के आरोप में ब्रिटिश साम्राज्य लिखा गया है? Answer Wajid Ali Shah. Question number उन्नीस, अवध पर कुशासन के आधार पर कब ब्रिटिश साम्राज्य मिल गया था? आंसर अठारह सौ छप्पन में। क्वेश्चन नंबर बीस, किस शासक ने जौनपुर पर आक्रमण कर इसे दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था? आंसर वेल्लोर लोधी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और GK Study को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।